Hello BSc first year student, कैसे हैं आप सभी लोग? उम्मीद है आप लोग बहुत अच्छे होंगे। दोस्तों, आज के इस वीडियो के अंदर हम डिस्कस करेंगे B Sc first year Botany के फर्स्ट सेमेस्टर में आपका थ्योरेटिकल पेपर आता है माइक्रोबायोलॉजी एंड plant pathology. दोस्तों, इस सेमेस्टर से ऑलरेडी मैं कई सारे वीडियोस अपलोड कर चुका हूं। अगर आप उन वीडियोस को देखना चाहते हैं तो डिस्क्रिप्शन बॉक्स में आपको लिंक मिल जाएगा, या फिर आप चैनल के अंदर जाएंगे आपको एक अलग से प्लेलिस्ट मिल जाएगा। एक स्टूडेंट ने कमेंट किया कि सर आपने इकोनॉमिक इंपॉर्टेंस ऑफ लाइकेन का टॉपिक अपलोड अभी तक नहीं किया है, तो आज की इस वीडियो के अंदर हम डिस्कस करेंगे इकोनॉमिक इंपॉर्टेंस ऑफ लाइकेन। ये टॉपिक आपके एग्जाम पेपर में दो नंबर में शॉर्ट क्वेश्चन में पूछा जा सकता है, what is the economic importance of lichen. कई बार लाइकेन्स के ऊपर शॉर्ट क्वेश्चन में पूछा जाता है, लाइकेन्स जो होते हैं वो एज ए पॉल्यूशन इंडिकेटर की तरह काम करते हैं, इसका क्या कारण है, तो इसके बारे में कई बार एग्जाम पेपर में पूछा गया है। तो चलिए हेडिंग डाल लीजिए economic importance of lichen. Student, यदि आप बीएससी के कॉन्सेप्ट को हिंदी में समझना चाहते हैं तो आप इस चैनल से जुड़ सकते हैं। सबसे पहले हम ये देखते हैं कि इकोनॉमिक इंपॉर्टेंस ऑफ लाइकेन के अंदर जो लाइकेन्स होते हैं वो एज ए फूड के रूप में कैसे यूज़ किए जाते हैं। अब यहाँ पर आपको कुछ लाइकेन्स के नाम याद रखने होंगे, जैसे क्लेडोनिरा रेंजीफेरा, यह ध्रुव प्रदेशों में रेंडियर के भोजन के काम आती है, इसको रेंजियर मांस भी कहते हैं। यह बारहसिंगा तथा अन्य जानवरों का भोजन है। नंबर सेकंड पर जो लाइकेन्स का नाम आपको याद रखना है वो है सर्टेरिया आइसलैंडिका। सर्टोरिया आइसलैंडिका जो है इसे हम आइसलैंड मांस भी कहते हैं और इस लाइकेन को गेहूं के आटे के साथ मिलाकर खाने के लिए उपयोग करते हैं। नंबर थर्ड पर आपको जो लाइकेन का नाम याद रखना है वो है अम्बिलिकेरिया लेकोनुरा। ये एक चर्मवत लाइकेन होता है और आर्कटिक प्रदेशों में भोजन की कमी होने पर यात्री इसको भोजन के रूप में उपयोग करते हैं। एशिया में पहाड़ों तथा सूखाग्रस्त क्षेत्रों एवं उत्तरी अफ्रीका में लेकोनुरा लाइकेन की जाति भोजन के रूप में उपयोग की जाती है। पूर्वी साइबेरिया के निवासी लाइकेन्स को भोजन के रूप में उपयोग करते हैं। तमिलनाडु में पोमेलिया की जाति तेलुगु भाषा में इसे रथापू कहलाती है, इससे स्वादिष्ट सब्जी बनाई जाती है। नंबर सेकंड पर आप लोग हेडिंग डाल लीजिए इकोलॉजिकल इंपॉर्टेंस। लाइकेन्स जो होते हैं उनका इकोलॉजिकल इंपॉर्टेंस भी होता है, उसको आप लोग नोट डाउन करेंगे। क्रस्टोस लाइकेन जो कि चट्टानों पर उगती हैं, धीरे धीरे चट्टानों को नष्ट करती हैं, डैमेज करती रहती हैं और इस क्रिया में लाइकेन से निकलने वाले रसायन भाग लेते हैं। लाइकेन्स के मरने के बाद इनसे ह्यूमस बनता है और इस प्रकार लाइकेन जो होते हैं वो प्लांट सक्सेशन में सहायक होती हैं। अब हम देखते हैं लाइकेन्स का मेडिसिनल इंपॉर्टेंस क्या है। कई बार एग्जाम पेपर में शॉर्ट क्वेश्चन में आपसे पूछा जा सकता है what is the medicinal importance of lichen. तो लाइकेन का यूज है वो दवाइयाँ बनाने में भी यूज़ किया जाता है। पुराने समय में पेल्टिजेरा कैनाइना को पागल कुत्ते के काटने पर दवा के रूप में प्रयोग करते हैं। फेफड़े के रोग के निवारण हेतु लोबेरिया पल्मोनेरिया का प्रयोग किया जाता है, इसको हम लंग वॉर्ट भी कहते हैं। एवर्निया फुरफुसिया से कफ निवारण हेतु औषधि बनाई जाती है। लेटेरिया वल्पाइन विष के खिलाफ दवा के रूप में प्रयोग होती है। क्लेडोनिया और सटेरिया की जाति बुखार निवारण हेतु उपयोग की जाती है। परमेलिया सेक्सटिलिस से मिर्गी के रोगी का उपचार यानी ट्रीटमेंट होता है। ऑस्निया से ऑस्निक एसिड बनता है जो कि एक प्रतिजैविक यानी एंटीबायोटिक है। इसके बाद स्टूडेंट आप लोग नोट डाउन करेंगे लाइकेन से डाइज भी बनाया जाता है। लाइकेन्स की जो डिफरेंट स्पीसीज है उनसे रंजक द्रव्य या कलर वाले पिगमेंट्स मिलते हैं।
रोसेला टिक्टोरिया से ऑर्सिन मिलती है जो कि एक स्टोन है। इससे ऑर्चिल भी प्राप्त होती है जो कि ऊनी तथा सिल्क रंगाई में उपयोग होती है। नंबर सेकंड पर आता है रोसेला मोंगटिनी से लिटमस बनता है और यह अम्ल क्षार इंडिकेटर होता है। लाइकेन्स का इकोनॉमिक इंपॉर्टेंस के अंदर आप लोग नोट डाउन करेंगे, इससे परफ्यूम भी बनता है, इत्र भी बनता है। कुछ लाइकेन में इसेंशियल ऑयल्स तथा परफ्यूम भी होते हैं, जैसे फॉर एग्जांपल सीडोवर्निया फुरफुसिया तथा एवर्निया पर्सुनोस्ट्री से परफ्यूम बनते हैं। लोबेरिया पल्मोरेरिया से इत्र बनाने के रूप में इसका प्रयोग किया जाता है। नंबर सिक्स पर आता है हवन सामग्री तथा धूप बनाने में लाइकेन्स का उपयोग होता है, जैसे फॉर एग्जाम्पल एवर्निया तथा रामालीना। इसके थैलाई में भी मीठी सुगंधित महक होती है। नंबर सेवन पर आता है खनिज मिनरल्स। लेकोनेरा एस्कुलेंटा मरुस्थलीय स्थानों में चूने के पत्थर पर उगते हैं और इनसे पर्याप्त मात्रा में कैल्शियम ऑक्सलेट मिलता है। नंबर एट पर आता है अग्नि। ओसनिया को ओल्ड मैन बियर्ड भी कहते हैं। यह जंगल में वृक्षों पर उगती है तथा गर्म मौसम में फ्यूज के रूप में कार्य करती है। यह आग को नेचुरल फ्लेम से पकड़ाती है, जिससे कि जंगल में आग लगने की भी संभावना होती है। नंबर नाइन पर आप लोग नोट डाउन करेंगे लाइकेंस के इकोनॉमिक इंपॉर्टेंस में लाइकेंस पॉल्यूशन इंडिकेटर होती हैं। सल्फर डाइऑक्साइड की ज़्यादा कंसंट्रेशन वाले एरिया में यह नहीं उगती है। इनका जो एल्गल कंपोनेंट होता है वो सल्फर डाइऑक्साइड के प्रति ज़्यादा सेंसिटिव होता है। अधिक सल्फर डाइऑक्साइड से प्रकाश संश्लेषण की क्रिया रुक जाती है, जो फोटोसिंथेसिस रिएक्शन है वो रुक जाती है। नंबर टेन पॉइंट, लाइकेन ऊंचे पहाड़ों पर मिलती है। वहाँ के इन्वायरमेंट की कार्बन डाइऑक्साइड को लेकर के प्रकाश संश्लेषण क्रिया करती हैं, यानी फोटोसिंथेसिस करती हैं तथा वातावरण में ऑक्सीजन को देकर के उसको शुद्ध करती हैं, प्योर करती हैं। नंबर इलेवन पर पॉइंट नोट डाउन करेंगे as a pollution indicator. Lichen की कुछ स्पीसीज औद्योगिक स्थानों पर लगे हुए वृक्षों पर उगती है, जो कि फैक्ट्रियों से निकलने वाला जो प्रदूषित वायु होती है उसका अवशोषण करती है, जिससे वायुमंडल का प्रदूषण नहीं होने पाता है। तो ये आज के इस वीडियो के अंदर हमने डिस्कस किया लाइकेन्स के इकोनॉमिक इंपॉर्टेंस के बारे में। मिलते हैं स्टूडेंट नेक्स्ट वीडियो में। अगर आपको कोई भी डाउट हो तो आप लोग कमेंट सेक्शन में कमेंट करके पूछ सकते हैं।